मैं आपको ईमानदार कैसे कह दूं? वाह सरकार, क्या बात है। सरकार कागज पे कहती है कि प्राइवेट स्कूल्स को इतनी ट्यूशन फीस लेनी है और इतने एनुअल चार्जेस लेने हैं, कागज पर, और कभी चेक नहीं करती वो क्या कर रहे हैं, कितनी ले रहे हैं, कभी चेक नहीं करती। वाह सरकार, क्या बात है आपकी। मैं आपको ईमानदार कैसे कह दूं? आपकी नीयत पे शक कैसे ना करूं? पूरा जम्मू कश्मीर पेरेंट्स जो हैं चिल्ला चिल्ला कर थक गए। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं, अब हार गए हैं, टूट गए हैं, सुनने वाला कोई नहीं। JKFFC, Jammu Kashmir fees fixation committee, बहुत ज्यादा बवाल हुआ, तब यह कमेटी बनाई गई सरकार के द्वारा, सुप्रीम कोर्ट की देखरेख में एक कानून बना कि JKFFC जो भी सुनिश्चित करेगी लिस्ट, उसी के हिसाब से आपको ट्यूशन फीस और एनुअल चार्जेस लेने हैं। लेकिन क्या वो उतने ले रहे हैं? नहीं, उससे डबल। एक एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं। एक नामी स्कूल है, मैं आप मैंने लिंक में दिया है, जो मैंने कैप्शन दिया है, कैप्शन में एक लिंक दिया है, आप उस लिंक पर क्लिक कीजिए, आपका स्कूल, आपका बच्चा जिस स्कूल में पढ़ता है वो उस पर सर्च कीजिए। सर्च में जाकर जम्मू क्लिक कीजिए, जम्मू के सभी स्कूल आ जाएंगे। उसके बाद अपने स्कूल का नाम लिखिए, वो स्कूल का नाम आ जाएगा। उस पर चेक कीजिए कि सरकार ने क्या कहा है, कितने एनुअल चार्जेस देने हैं, कितनी ट्यूशन फीस देनी है। Tuition fees mean monthly fees, उससे ज्यादा एक रुपया भी नहीं। अगर कोई स्कूल उससे ज्यादा लेता है, पहले उसको वार्निंग दिया जाएगा, दूसरी बार वार्निंग दी जाएगी, तीसरी बार स्कूल को ही बंद कर दिया जाएगा। इतने सख्त निर्देश हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं हो रहा। वो स्कूल की जिसकी मैं बात कर रहा था, और जब आप इस लिंक पे सर्च करेंगे जम्मू, जम्मू के स्कूल खुल जाएंगे। जब अपने स्कूल का नाम सर्च करेंगे, हो सकता है कि वो नाम, स्कूल का नाम बीच में हो ही ना, उसने अप्लाई ही नहीं किया JKFFC में, अप्रूव ही नहीं है वो स्कूल, तब भी वो ले रहे हैं। मैंने एक स्कूल का नाम सर्च किया, देखा नामी गिरामी स्कूल है, तीन चार पांच स्कूल।
एक का था आठ हज़ार कुछ रुपए, आठ हज़ार एक सौ कुछ, दो सौ कुछ। वो कितना ले रहा है? सत्रह हज़ार एनुअल चार्जेस ले रहा है, जबकि सरकार ने बोला है आठ हज़ार कुछ। कईयों के दस हज़ार हैं, वो सोलह सत्रह हज़ार ले रहे हैं। कईयों के छह हज़ार हैं, वो नौ दस हज़ार ले रहे हैं। जो सरकार ने लिस्ट बनाई है, उस पर कोई भी कायम नहीं है। शायद कोई कायम हो भी, क्योंकि जितना मैंने चेक किया है, नहीं। और एक नामी स्कूल का मैंने चेक किया, उसका जो फ़ीस स्ट्रक्चर है, मंथली फ़ीस सत्रह सौ कुछ रुपए, सत्रह सौ पच्चीस, सत्रह सौ तीस, सत्रह सौ पैंतीस, वो ले कितने रहा है? चौबीस सौ, पच्चीस सौ। सुनाए किसको? किससे बात करें? जेके एफएफसी के चेयरमैन शायद नवंबर दिसंबर में आज से पाँच छह महीने पहले वो चले गए थे, तब से ये पोस्ट पाँच छह महीने वैकेंट है, खाली है। जो हमें समझ आता है खाली क्यों थी, क्योंकि सेशन आ रहा है। छह महीने के बाद नियुक्ति हुई है चेयरमैन साहब की, वो यूपी से आए हैं अब, उनका नाम सुनील करके कुछ है शायद। तीन चार दिन हो गए उनको शायद आए हुए, शायद ज्वाइन किए हुए। आपने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों नहीं की? सख्त निर्देश क्यों नहीं दिए कि जो कागज हमने आपको दिया है क्या उसके हिसाब से आप ले रहे हो? हंड्रेड परसेंट नहीं ले रहे हैं, फिर भी आप कुछ नहीं कर रहे हो। यह तो हालत कर दी है आपने जम्मू कश्मीर की। एक चोर बताता हूं, एक चोर की कहानी। जब चोर रात को किसी घर चोरी करने जाता है, दबे पांव जाता है, आराम से दरवाजा खोलता है कि मालिक जाग ना जाए, उसकी आंख खुल ना जाए, वो शोर मचा देगा, मैं पकड़ा जाऊंगा। यहां पर ऐसे चोर हैं, सारी दुनिया, पूरा जम्मू कश्मीर शोर मचा रहा है, लेकिन वो पकड़ में नहीं आ रहे। तो मैं आपको ईमानदार कैसे कह दूं? इतना बड़ा धांधली, इतना बड़ा नेक्सस आपने लिखित में अपनी जेके एफएफसी की साइट में यह डाल दिया कि स्कूलों के नाम बकायदा डालकर कि आपने इतने एनुअल चार्जेस, इतनी ट्यूशन फीस लेनी है, उससे ज्यादा नहीं लेनी है, कार्रवाई हो जाएगी। कई राज्यों में स्कूल बंद हो गए। यहां आप मौन पे हो, यहां आप पॉज पे हो। वो नाम याद है आपको, अमित कपूर? वो हमेशा कहता है मेरे इंटरव्यू में, ये टैचियों का रिश्ता है, और हम हमेशा उनसे ये कहते हैं ये एलिगेशन है, आपके पास कोई प्रूफ नहीं। अब मन करता है उसकी बात पर यकीन करने का, ये कैसे पॉसिबल है कि पूरा जम्मू कश्मीर इस वक्त सताया हुआ है, कंप्लेन पर कंप्लेन कर रहा है आपको, लेकिन आप एक्शन कर नहीं रहे, स्कूल डर ही नहीं रहे, उनको किसी बात का डर ही नहीं है। ये कैसे पॉसिबल है? मैटाडोर बस की एक लिस्ट जारी होती है, इतना किराया लेना है, वो 1 रुपया ज्यादा ले लेगा ना तो गिरेबान से पकड़कर आप नीचे खींच लेते हो, पुलिस आ जाती है, तूने तो बहुत बड़ा जुर्म कर दिया, तूने 1-1.5 रुपया ज्यादा कैसे ले लिया इस लिस्ट के हिसाब से, क्योंकि छोटा आदमी है, उसका हिस्सा टैची कहीं जाती नहीं होगी, जैसा अमित कहता है, पता नहीं झूठ कहता है सच कहता है। वो ड्राइवर किसी को क्या उसका हिस्सा देगा जो 2 रुपए फालतू लेगा, तो उस पर आप गर्दन पकड़ते हो उसकी जाकर। यहां आपको क्या हो जाता है? ये जेकेएफएफसी आपने क्यों बनाई, कारण क्या था इसका? यूपी से हमारे चेयरमैन साहब आप नियुक्त हुए हैं, यूपी से यहां आए हैं, यहां तो कोई काबिल है ही नहीं, सब अनपढ़ है, या फिर आपको लगते हैं कि ईमानदारी वहीं पे है, वहां से आए हैं वो। अच्छी बात है, वहां से भी आए हैं, वो भी हिंदुस्तान का हिस्सा ही है, लेकिन अपना काम तो शुरू करो साहब। सेशन जा रहा है, लोग एनुअल चार्जेस दे रहे हैं। आज मेरे एक सहयोगी ने रिपोर्ट की, साहित्य संगम, शायद साहित्य संगम दुकान के बाहर से, वो किताबों का नेक्सस, I am the victim. छह हजार अट्ठासी रुपए की किताबें ली हैं मैंने सेकंड क्लास के बच्चे की। सत्रह हजार रुपया मुझे एनुअल चार्जेस देना है, मुझे भी, मुझे भी देना है। पिछली बार उन्नीस हजार दिया था मैंने। आप उस लिस्ट में लिख दो, जेकेएफएफसी की लिस्ट में लिख दो कि सत्रह हजार है, उन्नीस हजार है, बीस हजार है, बाईस हजार है, पचास हजार है। ये स्कूल लें, फिर हमें गम नहीं होगा, क्योंकि ये सरकार ने तय किया है। आपको जरूरत होगी पैसे की, आप यहीं से रेवेन्यू जनरेट कर रहे हो, तो हमें दुख नहीं होगा। लेकिन जब आप कागज पे ये कहते हो आठ हजार, नौ हजार, दस हजार और वसूला जा रहा है सत्रह हजार, अठारह हजार, उन्नीस हजार एनुअल चार्जेस, और जो मंथली फी है उसमें अभी बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस, चालीस परसेंट का इंक्रीज करके वसूली की जा रही है, और आप चुप हो, तो मैं इसको क्या कहूं? छुपी बात नहीं है। गूगल खोलो, मैंने लिंक दिया है, वैसे आप उस लिंक पे क्लिक करोगे वही साइट खुल जाएगी। अगर आपको वो link J K F F C dot in खोलो, उसके बाद उसमें जम्मू सर्च करो, जम्मू के स्कूल आ जाएंगे। उसके बाद अपना स्कूल जहां का बच्चा पढ़ता है वो देख लो। और यह भी होना चाहिए, जेकेएफएफसी को यह भी सुनिश्चित करना चाहिए कि हर स्कूल के गेट के बाहर एक बोर्ड होना चाहिए, उस बोर्ड पर जेकेएफएफसी की वो लिस्ट होनी चाहिए। JKFFC means Jammu Kashmir fees fixation committee की वो लिस्ट वहां पे होनी चाहिए।
हर स्कूल के बाहर, हर प्राइवेट स्कूल के बाहर। जब कोई भी ज्यादा वसूल करता है तो पेरेंट कहेगा वो लिस्ट लगी है गवर्नमेंट की, मैं इसे ज्यादा नहीं दूंगा, आप ज्यादा ले रहे हो। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं, जम्मू कश्मीर के सारे स्कूल इसी नॉर्म्स में आते हैं। कोई आपसे ये कहता है कि हम उस, उसके अंडर नहीं है, वो झूठ बोल रहा है। और जिनका नाम इस कमेटी में नहीं है, उस साइट पे नहीं है उन स्कूलों के नाम, उन्होंने आज तक अप्लाई ही नहीं किया। और जेकेएफएफसी ये सब जानता है। तो मैं कैसे ना कहूं कि अमित कपूर जो कहता है सच कहता है, मैं उसकी बात पे यकीन क्यों ना करूं? चेयरमैन साहब को आते ही, ज्वाइन करते ही सबसे पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी चाहिए थी, मैसेज देना चाहिए था उन सभी स्कूलों को कि मुझे यूपी से बुलाया गया है यहां का तंत्र सही करने के लिए, तो इसमें मैं कोई कोताही नहीं बरतूंगा, सचेत हो जाओ, क्योंकि ये एडमिशन का प्रोसेस अभी चल रहा है। अगर आप बाद में जागे तो क्या जागे? तो मैं अमित कपूर के जो वो कहता है, अगर वो गलत कहता है तो उसको उठा के जेल में क्यों नहीं डालते हो? उसके खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं करते हो? राहुल गांधी पे की ना आपने, उस पर कार्रवाई क्यों नहीं करते हो? या ये भी कोई फिक्सिंग चल रही है अमित कपूर के साथ आपकी, वो भी आपके साथ मिला हुआ है, क्योंकि समझ से परे है। वो आपके खिलाफ इतना कुछ जहर उगलता है, झूठ है सच हमें पता नहीं, कार्रवाई कोई नहीं, इसका मतलब वो सच बोलता है। मैं हैरान हूं ये रिपोर्ट करते हुए, जब मैंने आज जेकेएफएफसी का वो लिस्ट पढ़ा, वहां पे ये नहीं 2022-2023 का सेशन लिखा है, उसमें 2023-2024 का भी फीस अनाउंस कर दी, आप इससे ज्यादा नहीं ले सकते। लेकिन बदकिस्मती है ये, सुनाए किसको, सुनने वाले कान ही नहीं है। और सही मानो तो इस इश्यू पर जम्मू कश्मीर के लोग अब टूट गए हैं, थक गए हैं, सुनाए किसको। मेरे साथ अमित कपूर साहब हैं, यहीं पे हैं। इससे पहले मैंने बड़े सख्त सवाल किए इनसे, इन्होंने कहा मुझे किसी भी फोरम में ले जाओ, मैं अपनी बात पे अड़ा रहूंगा। अमित साहब, JKFFC.in मैंने वो सर्च किया, जम्मू के स्कूल सर्च किए, बड़े बड़े जो स्कूल हैं उनके नाम आए, मैंने 8, 10, 12, 15 ही चेक किए।
जी।
वहां पे जो एनुअल चार्जेस लिखे गए हैं गवर्नमेंट ने, यही लेने हैं, उससे डबल लिए जा रहे हैं।
जी।
तो क्या लगता है आपको एजुकेशन डिपार्टमेंट को इसके बारे में खबर नहीं है?
चार साल चार साल हो चुके हैं मुझे बोलते हुए कि प्राइवेट स्कूल माफिया तो है, इसको बढ़ावा जो दिया है वो एजुकेशन डिपार्टमेंट ने दिया है। बढ़ावा जो दिया है हमारे पॉलिटिशियनों दिए तो पॉलिटिशियनों ने दिया है, हमारी पॉलिटिकल पार्टियों ने दिया है।
ज़्यादातर स्कूल पॉलिटिकल लोगों के भी हैं।
मैं आपको गिन के बता बता देता हूं, माउंट लिटेरा जी स्कूल जो तालाब तिल्लो बोड़ी में है, वो एक बीजेपी के नेता का स्कूल है और उसकी करतूत देखिए, मुझे बोलते हुए डर नहीं लगता। जानते हो क्यों नहीं लगता? क्योंकि मैं सच बोलता हूं। कोई कोई ये इस चीज को, मेरी बात को झूठा साबित करके बता दे। चार साल से मेरे पास पेरेंट्स की कंप्लेंट्स आई कुछ पिछले दिनों में। आप सोचिए कि जब उनके बोर्ड के पेपर आए तो वो बंदा सीबीएसई स्कूल के नाम से स्कूल चला रहा है चार साल से, और वो सीबीएसई है ही नहीं। इस बार वो फाइनल पेपर जो है वो दूसरे स्कूल से, कठुआ के किसी स्कूल से करवा रहा है और यूनिफॉर्म चेंज करवाकर पेरेंट्स बेचारा चीख रहा है, करे तो करे क्या।
आप ये बात ज़िम्मेदारी से कह रहे हैं।
ज़िम्मेदारी से नहीं, रिटर्न लिख रिटर्न लिख के दे देता हूं।
जो आप कह रहे हो इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी सारी आपकी है।
मेरे पास मेरे पास पेरेंट्स के प्रूफ पड़े हुए हैं और उसके बाद पेपर कभी हो रहे थे तो फिर जाकर उसने प्रोसेस में डाल दिया कि हमारा सीबीएसई प्रोसेस। भाई साहब, अभी सीबीएसई अगर आपका प्रोसेस में है तो चार साल से आप पेरेंट्स को बेवकूफ क्यों बना रहे हो कि आपका स्कूल सीबीएसई है? और इक्कीस हजार रुपया एनुअल चार्जेस उसने रखा था और जेकेएफएफसी ने उसका एनुअल चार्जेस कम से कम बारह से तेरह हजार रुपया कम किया, लेकिन वो अभी भी अभी भी वो मेरे हिसाब से इससे जो कम किया है वो अभी भी पंद्रह से सतारह हजार रुपया एनुअल चार्जेस ले रहा होगा।
ले रहा होगा आपके पास प्रूफ नहीं है इसका बात का।
नहीं, मैं इसके देखिए, मैं इस चीज का मानता हूं, लेकिन मेरी गारंटी है कि जो जेकेएफएफसी में अप्रूवल होगा वो अप्रूवल उस वो उस हिसाब से फीस नहीं ले रहा।
मैं इसी पे आपके पास आ रहा हूँ कि मैंने चेक की वो लिस्ट उस लिस्ट में कुछ स्कूलों के नाम है आठ हज़ार नौ हज़ार दस हज़ार लेकिन वो ले रहे हैं सत्रह हज़ार अठारह हज़ार।
जी, मैं आपको और स्कूल भी बताने वाला हूं। मैं मैं वही स्कूल, श्री राम यूनिवर्सल स्कूल, जिसका सात से आठ हजार रुपये एनुअल चार्जेस जो है कम हो चुका है जेकेएफएफसी के अप्रूवल के हिसाब से, लेकिन वो पूरे का पूरा ले रहा है। ब्रिटिश बनियान इंटरनेशनल स्कूल, जिनके नाम तक नहीं आएंगे, केसी पब्लिक, केसी इंटरनेशनल के नाम तक नहीं आएंगे इन लिस्ट में। जानते हो क्यों नहीं आएंगे?
लिस्ट में नाम ही नहीं है।
बिल्कुल नहीं आएंगे।
कारण?
वो ये वजह है कि इन लोगों ने अप्रूवल लिया नहीं। सबको पता है कि एक साल के लिए चेयरमैन रखे जाते हैं, एक साल एक साल पीरियड होता है इनका टाइम।
जेकेएफएफसी
हाँ, जेकेएफएफसी का। ये लोग अपनी फाइल लगाते नहीं या आगे बढ़वाते नहीं। अगर एजुकेशन माफिया का एजुकेशन देखिए,
पाजी, पाजी, मुझे ये बताओ, अगर ये फाइल लगाते नहीं तो जेकेएफएफसी को पता नहीं चलता कि ये स्कूल रन कर रहा है, इसकी फाइल नहीं लगी है?
जेकेएफएफसी ने तीन बार सभी स्कूलों को जम्मू कश्मीर के वार्न कर दिया कि आप अपनी फाइल लगाइए। तीन बार वार्न करने के बाद कुछ स्कूलों ने लगाई। अभी भी मैं आपको बता दूं, 60% स्कूलों, 60% स्कूलों के अप्रूवल इसमें है जो आपने जेकेएफएफसी में दिया है।
लेकिन जो
40% स्कूलों के अप्रूवल नहीं लिए हुए, लेकिन उस पर कोई एक्शन नहीं होता। और जिन्होंने अप्रूवल लिए हैं, मैं दावे के साथ कह सकता हूं, सिर्फ 20% स्कूल छोड़ दीजिए, सिर्फ 20% स्कूल छोड़ दीजिए, चाहे वो छोटा है चाहे वो बड़ा है, वो एनुअल चार्जेस फालतू में अभी भी ले रहा है। जानते हो क्यों? क्योंकि वो बेचारा जेकेएफएफसी की मेल पे जाकर कंप्लेन करता रहता है, डायरेक्टर एजुकेशन की मेल पे जाके कंप्लेन करता रहता है। और जेकेएफएफसी के चेयरमैन जो है, नवंबर महीने, नवंबर महीने के उनका टाइम पीरियड पूरा हो गया और आज तक तीन दिन पहले, तीन दिन पहले उनको अपॉइंट किया गया। मुझे आप एक चीज बताइए, क्या आपको नहीं लगता कि नवंबर महीना सेशन स्टार्ट होता है किसका?
श्रीनगर का।
कश्मीर का। बुक्स, यूनिफॉर्म, फीसों का नेक्सस वहां पे नवंबर महीने स्टार्ट होता है, और यहां पे कब होता है? मार्च महीने। दोनों सेशन चलाकर, नेक्सस बढ़वाकर, सारी फीसों का नेक्सस, यूनिफॉर्म का नेक्सस, बुक्स का नेक्सस, सब कुछ चलवाकर फिर जाकर, फिर जाकर मार्च महीने एंडिंग में अपॉइंट किया गया, और वो भी यूपी से बुलाया गया। हमारे रिटायर्ड जस्टिस है वो, हम पूरी रिस्पेक्ट करते हैं उनकी और उम्मीद रखते हैं।
सुनील साहब नाम है उनका ना?
हाँ, सुनील साहब, सुनील हेल साहब, हम उम्मीद रखते हैं। लेकिन सुनील साहब, आपसे भी एक गिला है। आप आए, आप बहुत बड़ी एक जिम्मेवारी लेकर आए हैं, आप जस्टिस हैं और जस्टिस करेंगे मेरे हिसाब से पेरेंट्स के साथ, लेकिन आपको आते ही एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी चाहिए थी, सभी मीडिया को बुला के अवेयर करना चाहिए था कि भाई साहब मैं अपॉइंट हुआ हूं, अब कोई भी स्कूल अगर गलत करता है मैं स्कूल के खिलाफ एक्शन लूंगा।
शायद उसकी शायद उसकी तैयारी कर रहे होंगे।
आपके पास पावर है।
लेकिन अब सवाल ये है कि आपने कहा कि कुछ स्कूलों के पास अप्रूवल ही नहीं है, उन्होंने अप्लाई ही नहीं किया, लेकिन जिन्होंने अप्लाई किया भी है, जिनके पास अप्रूवल भी है, उसको उस अप्रूवल का फायदा क्या जब उसमें नाम चल नहीं रहे?
मैं, मैं आपको,
वो वो फीस जो जो फीस उन्होंने लिस्ट में डाली है, वो फीस वो वो ले ही नहीं, उसे फालतू ले रहे हैं।
मैं आपको इसका एक सबसे अच्छा सोल्यूशन देता हूं। मैं आपको एक चीज बता दूं, एनुअल चार्जेस सभी प्राइवेट स्कूलों का रोक दीजिए। आपको पता होना चाहिए कि जितने भी स्कूल हैं, जेकेएफएफसी का ऑर्डर है अपनी वेबसाइट पे, अपने फीस स्ट्रक्चर जो है अपने बोर्ड पे, जो स्कूल के अंदर एंटर करते हैं बोर्ड लगता है ना उनका, उस बोर्ड पे लगाइए एफएफसी का अप्रूवल, लेकिन किसी स्कूल ने नहीं लगाया।
ये ये इंस्ट्रक्शन है, ये जेकेएफएफसी का जो जो लिस्ट होगी वो लगाएं।
ये फीस स्ट्रक्चर सर ऑर्डर है, जेकेएफएफसी का ऑर्डर है, जेकेएफएफसी का फीस स्ट्रक्चर, यानी कि जो जेकेएफएफसी ने अप्रूव किया उस फीस स्ट्रक्चर को लगाइए ताकि पेरेंट्स पढ़े, इतनी फीस है वो देनी है।
हम्म आपकी बात समझ आ गई, लेकिन मुझे ये बात समझ नहीं आ रही कि जो जम्मू कश्मीर फीस फिक्सेशन कमेटी ने जो फीस, जो एनुअल चार्जेस डिसाइड किए हैं उस लिस्ट में है, ये तो वो ले नहीं रहे।
जी।
तो इसका इसको जेके एफ को पता नहीं है क्या? ये सोए हुए हैं।
ये कि मुझे एक चीज बताइए, क्या आपके चैनल, जितने भी आपके मीडिया वाले हैं, क्या वो चैनल्स नहीं देखते होंगे? ये गवर्नमेंट में बैठे हुए हैं। क्या इनका, क्या जेकेएफएफसी के चेयरमैन नहीं थे? क्या उनका बाकी स्टाफ नहीं था? क्या डायरेक्टर एजुकेशन के बाकी स्टाफ नहीं है? क्या एजुकेशन डिपार्टमेंट नहीं?
आपको लगता है सबको पता है?
सबको पता है और सबके सब इन्वॉल्व है। मैं रिटर्न लिख के दे सकता हूं, अगर आप इन्वॉल्व नहीं है, आइए डिबेट में, मैं आपको झूठा साबित कर दूंगा। मैं के
डिबेट क्या बाजी, डिबेट क्या, मैं बताता हूँ आपको। जेकेएफसीसी ने जो लिस्ट निकाली है कि इतने एनुअल चार्जेस लेने हैं एक किसी, किसी स्कूल का, हम उसका मैं नाम नहीं लूंगा उसका, आठ से नौ हजार के बीच रखा है, वो सोलह सत्रह हजार ले रहा है, लेकिन वो कैश नहीं ले रहा है, वो सारा उस स्कूल की साइट है, वहां पे करना है, उसकी रिसिप्ट आती है।
जी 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 जी। पे करना मैं वही तो बोल सर, बात तो वही
तो लेकिन वो सब तो डर नहीं रहे फिर। ले अगर तो वो अगर तो वो डर रहे हैं तो वो ब्लैक में लें कि कैश दो, वो तो ऑनलाइन ले रहे हैं।
बिल्कुल। सर, डरता वो है जो चोरी जो है कमीशन के बिना कर रहा हो। जो चोर की सेटिंग हो चोरों के साथ, तो उसको वो क्यों डरेगा? आप मुझे बताइए। सभी स्कूलों की सेटिंग है, जो स्कूलों की सेटिंग नहीं वो क्या कर रहे हैं? कुछ स्कूल ऐसे भी हैं जिनकी सेटिंग नहीं है, वो क्या कर रहे हैं?
जिनकी नहीं है।
आप एक काम कीजिए, चार हजार की रिसिप्ट लीजिए, चार हजार हम ऐसे लेंगे। बहुत से लीडर मैं गिना सकता हूं जिनके स्कूल हैं। हमारी education minister, ex education minister, उनका रिहाड़ी में स्कूल है। मैं नाम क्या लूं?
नहीं, स्कूल होना कोई गलत बात थोड़ी है,
आप नहीं सर, स्कूल होना गलत नहीं है, स्कूलों की पर्टिकुलर शॉप पे बुक्स बताना गलत है। मैं एक छोटे से स्कूल का नाम लूंगा, शंगरीला। शंगरीला स्कूल बड़ा छोटा सा स्कूल है, बहुत अच्छा स्कूल है, लेकिन particular shop Jamwal enterprises special particular shop बताई जा रही है और वहां पे टीचर को बिठाया गया है कैश काटने के लिए।
क्योंकि ये ऑर्डर है कि स्कूल के अंदर आप बुक्स नहीं बेच सकते,
सर, स्कूल के अंदर भी नहीं कर सकते और पर्टिकुलर शॉप भी नहीं बता सकते, इस चीज का भी ऑर्डर है।
तो उन्होंने अल्टरनेटिव खोज लिया।
हाँ, उन्होंने पर्टिकुलर शॉप भी नहीं, उन्होंने पर्टिकुलर शॉप, सर हर एक स्कूल, आप एक काम कीजिए, किसी भी दुकान पे चले जाइए, साहित्य संगम चले जाइए, किसी में भी चले जाइए, आप वहां पे जो पेरेंट्स की लंबी लंबी लाइन लगी होती है, आप पेरेंट्स को सिर्फ एक चीज पूछिए, सर आपने कौन सी क्लास की बुक्स लेनी है? वो ये बात तो बोलेगा कि मैंने सेवंथ की लेनी है, मैंने एट्थ की लेनी है, लेकिन वो साथ में ये बोलेगा कौन से स्कूल की लेनी है, वहां फलाने स्कूल की, फलाने स्कूल की, फलाने स्कूल की, नहीं तो उसको क्लास वाइज बुक्स नहीं मिलेगी।
सही है, सही है।
मैं आपको पूछना चाहता हूं, मैं अगर मैं एट्थ पढ़ता हूं, मैंने एट्थ में ये वाली बुक्स पढ़ी, मुझे एक चीज बता दीजिए, मेरा भाई जब एट्थ में चढ़ेगा, चाहे वो नई बुक्स लेगा, वो जो मेरे वाली बुक्स होंगी और वो वाली बुक्स होंगी, वो आपस में मैच नहीं करेंगी, वो दो चार पांच लेसन आगे पीछे होंगे। जाने कि क्यों?
वो रीयूज रीयूज ना हो जाए।
जाने कि जो मैं यूज कर पाया हूं वो दूसरा भाई जो है वो एट्थ क्लास में और कोई बुक्स पढ़ी, मैंने कोई और पढ़ी, तो भाई साहब क्या नेक्सस है?
एब्सोल्युटली।
मेरा बेटा, मैं कह रहा हूं जेकेएफएफसी छोड़िए, एक टास्क फोर्स ऐसी बनाई जाए।
आपको लगता है फिर जेकेएफसी को डिसॉल्व कर देना चाहिए? वो भी यही काम करेगी जो जेकेएफएफसी कर रही है फिर वो वो क्या कर लेगी?
सर बात वही आ गई ना करप्शन ये ये करप्शन ये करप्शन ये करप्शन खत्म करने की बात करते हैं, किस तरह करप्शन खत्म करेंगे?
उसमें भी काम आदमी ही होंगे ना हार्ड मास के आदमी होंगे उसमें भी।
जब तक आप एजुकेशन जो फंडामेंटल राइट है, जो यहाँ से बेस स्टार्ट होता है, हमारे बच्चे क्या सीखेंगे स्कूलों में जाके? अरे सीखिए केंद्रीय विद्यालय से, जो जम्मू कश्मीर का नहीं, पूरे देश का संगठन नंबर वन है। मेरा बेटा मेरा बेटा नाइन्थ क्लास में, मैं सल्यूट करता हूँ ऐसे स्कूल्स को, ऐसे टीचर्स को, ऐसे प्रिंसिपल्स को, ऐसे जो एक संस्था बनी हुई है।
एब्सोल्युटली
आप जानते हो कितने की बुक्स आई? नाइन्थ क्लास की बुक्स सिर्फ़ आठ सौ रुपए की। और वो भी कहीं से भी ले लीजिए, आपको कहीं पे भी मिल जाएँगी और आपको पुरानी बुक्स भी यूज़ हो जाएँगी।
क्या बात है।
ये होते हैं स्कूल, उसको बोलते हैं शिक्षा का मंदिर।
ये सीबीएसई केंद्रीय विद्यालय केंद्रीय विद्यालय।
वो सीबीएसई स्कूल है और कोई एनुअल चार्जेस नहीं, कोई एडमिशन फ़ीस नहीं, कोई री एडमिशन नहीं, कोई कैपिटेशन नहीं, कोई रजिस्ट्रेशन नहीं। मैं आपको एक चीज और बताता हूं, आपने अब जेकेएफएफसी के बारे में तो बता दिया, मैं पेरेंट्स से एक चीज कहना चाहता हूं, पहले स्कूलों में एनुअल चार्जेस रोक दीजिए, पहले जेकेएफएफसी का अप्रूवल मांगिए। स्कूल स्कूल का फ़र्ज बनता है आपको देना। एक
अमित कपूर साहब, आप बड़ी ऊँची बात कर रहे हो।
जी
एनुअल चार्जेस ही रोक दीजिए। जो लिस्ट उन्होंने निकाली उसके मुताबिक वो एनुअल चार्जेस नहीं ले रहे, रोकेंगे कहाँ से? लेकिन आपका ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा।
देखिए, नहीं मैं एक चीज और कहना चाहता हूं, मैं एक चीज और कहना चाहता हूं, देखिए जब तक पेरेंट्स नहीं चाहेगा ये लूट खत्म नहीं हो सकती।
हाँ। मुझे लगता है जब तक प्रशासन नहीं चाहेगा ये लूट खत्म नहीं। पेरेंट क्या कर लेगा?
मैं कहता हूं जब सुनिए सर, सर सुनिए, जब पाप का घड़ा बढ़ता है ना, आपने देखा ये फ़र्स्ट क्लास का जो ऑर्डर था, फ़र्स्ट क्लास का ऑर्डर था, बच्चे सड़कों पे आए माँ बाप लेके, माँ बाप अपने बच्चों पे बच्चों को लेके सड़कों पे आए, आए कि नहीं आए?
क्या कर लेगा? चिल्ला तो रहा है, रो तो रहा है। हम्म। हम्म बिल्कुल।
माँ बाप अपने बच्चों को लेकर सड़क पे आए और माँ बाप ने इनिशिएटिव लिया, उन बच्चों ने इनिशिएटिव लिया और अपनी ताकत बताई और ऑर्डर निकलवाया।
बदकिस्मती है ये।
ये
ये बदकिस्मती है कि उनको सड़कों पे आना पड़ा, उनको पहले समझ नहीं आई।
सड़कों पे आना पड़ा। बिल्कुल आपने देखा होगा, मैंने डायरेक्टर एजुकेशन का मैंने अप्रिशिएट नहीं किया, क्योंकि इतना सेंसिटिव इशू, इतना सेंसिटिव इशू, इतना सेंसिटिव इशू और इतने बिलो सेंसिटिविटी बताई उन्होंने।
ये बदकिस्मती है। क्यों करना अप्रिशिएट जब आपको संघर्ष कर कर ले एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली साहब, ये बात सही कही इन्होंने। हम आपको जो ऑर्डर आपने निकाला है रिलैक्सेशन का फ़र्स्ट क्लास के, आपको अप्रिशिएट नहीं कर सकते हम, क्योंकि इसके लिए लोगों को संघर्ष करना पड़ा। ये ये समझ आपको पहले क्यों नहीं आई? उसके उस बात में मैं नहीं जाऊँगा। अब सवाल यह है कि शिक्षा और स्वास्थ्य स्वास्थ्य अच्छा होगा, देश को संभाल सकेंगे। शिक्षा अच्छी मिलेगी, वो सोच समझ होगी कि देश कैसे बनाना है, अपने आप को कैसे बनाना है। ये दोनों ही आपने खराब कर दिए। <clears throat> अब सवाल यह है कि जेके एफ़ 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 सी बनाने का फ़ायदा क्या है? ये आप लोग भी जानते हो कि जो एनुअल चार्जेस, जो फ़ीस आपने उस लिस्ट में तय की है और उसके बाद उसको पब्लिक डोमेन में डाल भी दिया। 2022-2023 के सेशन में डाल दिया 2023-2024 का सेशन भी डाल दिया कितनी फ़ीस होगी। उससे दुगनी फीस वसूली जा रही है और उससे दुगना एनुअल चार्जेस ऑनलाइन ट्रांजैक्शन में लिया जा रहा है। आप चेक दो, आप कैश भी दे दो और आप ऑनलाइन ट्रांसफर करो, स्कूलों की साइट बनी हुई है, यानी कि उसकी रसीद आती है कि आपने एनुअल चार्जेस इतने दिए हैं, वो खुलेआम ये ले रहे हैं। तो जाहिर सी बात है, जो अमित कपूर ने कहा, जो एलिगेशन अमित कपूर लगाता है, उस पर यकीन करने का मन करता है। आप सोए हो सकते हैं, लेकिन आप बेहोश नहीं हो सकते, आप मर नहीं सकते। कभी तो नींद टूटेगी, आपकी नींद ही नहीं टूट रही। <coughs> ये सेशन भी ओवर होने वाला है और लोग देने को मजबूर हैं। इस सच को देखिए सुनील साहब, इस सच को देखिए। बड़े दूर से आप यूपी यूपी से आप आए हैं। अगर आपने ये तंत्र सुधार दिया, लेकिन आप मुझे लगता है कोशिश करोगे, आप जरूर कोशिश करोगे, लेकिन इतना आसान नहीं होगा आपके लिए, इतना आसान नहीं होगा, क्योंकि इसकी जड़ें जो हैं बड़ी अंदर तक गई हैं। कुछ कहना चाहते हैं?
मैं एक चीज कहना चाहता हूं एलजी साहब, मुझे ये बात कहने में झिझक बिल्कुल नहीं होगी। दो बातें हो सकती हैं। यूपी से जस्टिस, हमारे respected justice, retired justice Sunil Hale साहब को बुलाने का, या तो आप प्राइवेट स्कूलों को, स्कूलों की नकेल कसना चाहते हैं, उन पे एक्शन लेना चाहते हैं, जो भी गलत करता है उसके ऊपर एक्शन लेना चाहते हैं, या फिर मुझे ये कहने में बिल्कुल परहेज नहीं हो रहा, या फिर आपने यूपी से स्पेशल उनको मंगवाया कि इनकी, इनकी जो अटैचियों के रिश्ते हैं वो अब डायरेक्ट यूपी के इंसान से बन जाए। या तो एक्शन लीजिए, अगर ईमानदार है तो इन स्कूल वालों को बताइए कि एलजी,
मुझे लगता है कि आपका जो पहला पहला था वो सही होगा। उन्होंने शायद कहा होगा कि ऐसे काबिल आदमी को बुलाया होगा।
देखिए मैं कहता हूं हम भी चाहते हैं कि आपका जो पहले वाला, जो मैंने पहले बात बोली, मुझे उम्मीद है एलजी साहब खरे उतरेंगे उस बात पे। अगर एलजी साहब अगर आप खरे नहीं उतरते तो मैं आपका नाम लेते हुए भी मुझे परहेज नहीं होगा कि आप भी करप्शन में इन्वॉल्व हैं, क्योंकि जम्मू कश्मीर में जितने भी डायरेक्टर आए, जितने भी कमिश्नर सेक्रेटरी आए, बड़ा सुना हमने, बड़े ईमानदार हैं, बड़े ईमानदार हैं।
एलजी साहब ने
भाई साहब आपकी ईमानदार हैं, कमिश्नर सेक्रेटरी आलोक साहब को कहना चाहता हूं, अगर आप ईमानदार हैं जाइए किसी भी स्कूल में, किसी एक स्कूल में चले जाइए, किसी एक स्कूल की बुक्स चेक कर लीजिए, किसी एक स्कूल की कोई सिलेबस चेक कर लीजिए, हर साल सिलेबस कैसे चेंज, हर साल बुक्स चेंज कैसे, हर साल पर्टिकुलर शॉप पे बुक्स कैसे, हर साल यूनिफॉर्म चेंज कैसे, और जेकेएफएफसी के अप्रूवल के बिना फीस कैसे ले सकते हैं, और जेकेएफएफसी के अप्रूवल जितनी फीस है उसके एक्स्ट्रा फीस कैसे ले सकते हैं।
एब्सोल्युटली अमित साहब, अमित साहब ये बहुत बड़ा, उससे ज्यादा कैसे ले सकते हैं।
एक स्कूल,
सभी वैलिड पॉइंट है, सभी वैलिड पॉइंट बताए अमित कपूर साहब ने।
एक स्कूल बंद कर दीजिए, सिर्फ एक स्कूल पे एक्शन लीजिए, तो मैं विश्वास से कह सकता हूं कि मैं आपके कदमों में फूल बरसा दूंगा। एक स्कूल एक्शन लीजिए जो गलत करता है, मुझे उम्मीद है बाकी स्कूल बिल्कुल सुधर जाएंगे।
ठीक है, जो साहब,
जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, नो प्रॉफिट नो लॉस पे स्कूल चलेंगे, शिक्षा का मंदिर बनाकर स्कूल चलेंगे, तो फिर हम मानेंगे कि सच्ची में कोई देवता इंसान आया था, उसने अपनी चेयर पे बैठकर अपने बच्चों के साथ, पूरे जम्मू कश्मीर के बच्चों के साथ, पूरे जम्मू कश्मीर की आवाम के साथ इंसाफ किया।
एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली। जितने भी पॉइंट अमित कपूर साहब ने बताए, मुझे वैलिड लगे, क्योंकि ये सब हो रहा है और आपकी गाइडलाइन के मुताबिक ये नहीं होना चाहिए, फिर भी हो रहा है। उम्मीद करते हैं कि सुनील साहब जो आए हैं, जम्मू कश्मीर में ये हालात सुधारेंगे, ये हालात सुधारेंगे। कुछ करना पड़ेगा जनाब आपको, <coughs> कुछ करना पड़ेगा, क्योंकि लोग थक गए हैं, थक गए हैं, टूट गए हैं, सुनने वाला कोई नहीं। उम्मीद है सुनील साहब आपसे, जो नए चेयरमैन आए हैं JKFFC के, शायद कुछ सुधार हो जाए। और जिन स्कूलों ने अभी तक एनुअल चार्जेस, फीस एक्स्ट्रा ले रहे हैं, वो रिफंड भी हो, अगर आप उस मंशा से आए हैं तो। शुभम कुमार के साथ रविंद्र सिंह, the state Sentinel के लिए।